कुरोना वाइरस महामारी के गहराते संकट का सीधा असर धार्मिक उत्सबों पर पढ़ रहा है। साल 1934 में हुई थी तब से ऐसा पहली पार है जब यहां गणेश चतुर्थी का आयोजन नहीं होगा। के बाद यह फैसला लिया है। इससे पहले सीधा मुद्धव ठाकरे ने कुरोना के खतरे को देखते हुए गणेश पूजा धूमधाम से नहीं मनाने की अपील की थी। महराश्ट सीध ने ये भी कहा कि एक पंडाल में चार फिट से ज्यादा की प्रतिमान ना लगाएं और पंडाल के भीतर सोशल डिस्टेंसिंग की व्यवस्था की जाए। बतादें कि मुंबई के अलग-अलग हिस्सों में गणेश चतुर्थी के मौके पर दस दिनों का भव्वे आयोजन होता है। मुंबई के लाल बाक्चा में आम लोगों के साथ-साथ बड़ी हस्तियां भी गणेश पूजा के लिए पहुँचती हैं। मुहमद नुर्थदीन की रिपोर्ट गो नीवस।